आज बनाएंगे एक कटोरी कच्चे चावल से ढेर सारे चावल के ये kuderi. इतनी ज़्यादा कुरकुरी करारी बनकर तैयार होती। बनाने का तरीका भी बिल्कुल सिंपल और इसे आप एक से डेढ़ दो साल तक स्टोर कर सकते हैं, एकदम करारी बनकर तैयार होती है। तो इसको बनाने के लिए एक कप या एक कटोरी चावल लेना, कोई भी चावल आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे बड़ी चीज़, हमें चावल को ना भिगोना है ना फुलाना है, बहुत ही सिंपल तरीके से चावल को डाल देंगे मिक्सी जार में और इन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे। इन्हें हमें बढ़िया से ग्राइंड कर लेना है। कुछ इस तरीके का चावल का आटा जैसा बनकर तैयार हो जाएगा। मैं आपको दिखा रही हूँ, हल्का सा ये दरदरा सा है, लेकिन कोई बात नहीं, हमें ऐसा ही आटा चाहिए। तो इसको हमने बढ़िया से पीस लिया है। अब इसे निकाल लेंगे एक बड़े बर्तन में। इसे हमने बर्तन में निकाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पे लगभग हमें इसमें पानी का अभी में मेज़र नहीं करना है, लगभग हमें दो बड़े कप पानी डालना है, क्योंकि हमने एक कप के जितना चावल यूज़ किया है तो इसमें तीन या दो कप पानी डाल दीजिएगा। तो ये छोटा कप है, लगभग दो बड़े कप पानी डाल दिया है। साथ में डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच काला जीरा और साथ में डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। सारी चीज़ें डालकर हमें बढ़िया से मिला देनी है और चुटकी भर डाल दिया है बेकिंग पाउडर। इससे ये बहुत ही फूली फूली क्रिस्पी करारी सी kuderi बनकर तैयार होगी। सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला देना है। तो हमें यहाँ पे टोटल चार कप पानी यूज़ किया है, दो कप पहले यूज़ किया और दो कप बाद में यूज़ करेंगे। तो एक कप पानी में चार कप पानी, चार से पाँच कप पानी यूज़ करें। दो कप पानी कढ़ाई में डालकर पानी को गर्म करने के लिए छोड़ देंगे। साथ में ही डाल देंगे एक चम्मच तेल। इससे ये बहुत ही बढ़िया से बनकर तैयार होंगी, बिल्कुल भी चिपकेंगी नहीं और खिली खिली बनकर तैयार होंगी। अब जो हमने पानी में चावल को घोल कर रखा था वो इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा, इसमें बिल्कुल भी गांठें या गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी, एकदम परफेक्ट हमारी kuderi बनकर तैयार होगी। गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए हमें इसे लगातार चलाते रहना है, बिल्कुल भी लगना नहीं चाहिए, नहीं तो इसमें फिर जले की महक आने लगेगी। इस तरीके से बहुत ही जल्दी कुछ ही मिनट में ये ऐसे थिक हो जाएगी। इसे बराबर चलाते रहना है और जब ये थिक होने लगे तो गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा। चावल बहुत जल्दी पानी को सोख लेते हैं। इस तरीके से हमें लगातार चलाते हुए इसे पका लेना है और ये पककर तैयार हो गया है। तो हम इसे दो कलर में बनाएंगे। तो इसके लिए हमें आधा जो इसका मिक्सचर है वो किसी बर्तन में निकाल लेना है और आधे में इसमें हम कलर डालेंगे। तो ये फूड कलर है, कहीं भी आपको ये मिल जाएगा, वो डाल देंगे। जो भी फूड कलर हो वो आप डाल सकते हैं। फूड कलर डालकर इसमें एक चम्मच पानी डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये इसमें बहुत ही बढ़िया सा ऑरेंज कलर आ गया है। इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। बस अच्छे से मिक्स हो गया है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
और इसे भी हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। सारी चीज़ें बढ़िया से पक गई हैं, अब हमें इसमें कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा पकाने की ज़रूरत नहीं। तो हमने दो बर्तन में निकाल लिया है, एक में ये बिल्कुल बिना कलर का है और एक में ये कलर वाला है। अब हमें एक कटोरी या बर्तन में थोड़ा सा पानी लेना है। हाथों में पानी को लगाएंगे और इस तरीके से जैसे हम बड़ियाँ लगाते हैं उस तरीके से हमें इसे लगा देनी है। जैसे हम घर में बड़ियों की सब्जी बनाते हैं बिल्कुल उसी सिंपल तरीके से लगा देनी है। इस तरीके से हम लगा देंगे पूरे में, जितनी जगह हो, जितनी आपका मिक्सचर हो, इस तरीके से लगा देंगे। गोल गोल छोटी बड़ी बड़ियाँ जिस तरीके की पसंद हो, छोटी या बड़ी, आप उस तरीके से इन्हें लगा दिए। तो ऑरेंज वाली बड़ियाँ भी हमने लगा दी और साथ में सफ़ेद वाली। अब इन्हें तीन से चार दिनों के लिए धूप में सूखने देंगे। तीन से चार दिन में ये अच्छे से सूख गई हैं, बहुत ही क्रिस्पी करारी सी हो गई हैं। कुछ इस तरीके से ये सूख कर तैयार हुई हैं, जो कि दिखने में भी बहुत ही सुंदर लग रही हैं। अब मैं इनको फ्राई करके दिखाती हूँ कि ये कितनी ज़्यादा क्रिस्पी करारी बनी है। इनको फ्राई करने का भी एक तरीका है, इन्हें बिल्कुल हाई फ्लेम पे डालिएगा तभी एकदम करारी करारी हमारी ये बड़ियाँ बनकर तैयार होती हैं। हल्का जो तेल गरम हो उसमें ना फ्राई करिएगा, एकदम हाई फ्लेम पे फ्राई करिएगा तो ये एकदम बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाती हैं और बिल्कुल तेल को भी नहीं सोखती हैं। तो ये देखिए बढ़िया एक बैच हमारा अच्छे से फ्राई हो गया। इसे एक झारे में निकाल लेंगे इस तरीके से, ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल हो वो निकल जाए। और सेम इसी तरीके से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। बड़ियों को डालना हाई फ्लेम पे है तो बस ये फटाफट से एक मिनट भी नहीं लगता और उतने में ये अच्छे से फ्राई हो जाती हैं। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से एक कप चावल की ढेर सारी kuderi या charori बनकर तैयार है। बहुत ही सिंपल तरीका है, बच्चे से लेकर बड़े तक सभी को बहुत पसंद आती हैं। और एक बार इस होली में बनाइएगा और पूरे साल खाइएगा। बिल्कुल सिंपल रेसिपी है। पापड़ को घंटों बनाने लगते हैं, घंटों मेहनत लगती है, इसमें ना ही मेहनत ना ही ज़्यादा समय खर्च, फटाफट से ये चावल की charori बनकर तैयार है। अगर आपको भी ये पसंद आए तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.